सबस्क्राइब करें टोटल भक्ती को अब हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए बिलाइकन को दबाना ना भूलें अगले जनम में नहीं तो बतीस जनम भी नहीं। नई जब भी मुक्ति का मारेच मिलेगा एइ नादान इंसान सतंसार के मार्ग हजारव होते हैं लेकिं पिच्छी कमंदल धारण केattaIP विना मुक्ति के प्राप्ती नई होती है ने पिच्छी नत्ति दपारण जब तक पिच्छी धारण ना हो जाए जब जब भेश दिगंबर ना आ जाए इस आदमी को कभी मोक्ष प्राप्त नहीं हुआ करता है जब भी मुक्ती होगी तुम्हें पिछी कमंडल और नगनता तो धारन करना ही पड़ेगा मोक्ष का एक ही मार्ग है निर्वार का एक ही मार्ग है किसी ना किसी जन्म में जब भी भाग जगेगा होनहार काम देगी यही रास्ता तुम्हें अपनाना पड़ेगा ना दानो जब रास्ता एक ही है और किसी ना किसी जन्म में यह धारण तो करना ही पड़ेगा और सभी धारण करेंगे इस पंडाल में जितने बैटे हैं वह इसलिए करेंगे जिने इन भगवान की दिक्षा कोई अभब नहीं देखा करता है सबके अंदर भब बिता हुआ करती है सम्म्यक्त हुआ यहां आकर बैटे हैं अभी ना जाने कितने लोग रागरंड में लीन होंगे संसार की ठारी मारी में लगे होंगे तुम्हारे भव का किनारा आचुका है ना मैंने यहां बुलाया ना तुम यहां आए तुलसीलास जैसे रामाइन में कहते हैं की अब मोही समझ परीहन मनता और हरी क्रपा बिन मिलहीन शंता ये उसकी ग्रपा ये उसने बुलाया है जो आज यहां आप बैटे हुए हैं जिने इंद्र भगवान की दिक्षा देख रहे हैं इभावना वाना सिद्ध साक्षी दिक्षा हमारी भी होना चाहिए हमारे जीवन का भी कल्यान हो कब तक नहीं करो भटको के संसा